में भी तो रिस्पेक्ट फर एनिमर्स पर जोड दिया रहा है मेरी आप सभी से अपील हैं कि आप इस कॉंपटिशन में जरूर भाग लीजिए क्या पता इनाम स्वरू चीते देखने का पहला आउसर आपको ही मिल जाए मेरे प्यारे देश साथियों आज 25 सितंबर को देश के प्रखर मानुताबादी, चिंतक और महान सपूत दिन दैल उपायजी का जन्म दिन मनाये जाता है किसी भी देश के युवा जैसे जैसे अपनी पहचान और गवरों पर गर्व करते हैं उन्हें अपने मौलिक विचार और दर्शन उतने ही आकरशित करते हैं दिन दैल जी के विचारों की सबसे बड़ी खुबी यही रही है उन्होंने अपने जीवन में विश्व की बड़ी बड़ी उथल पूथल को देखा था वो विचार धारों के संगर्सों के साक्षी बने थे इसलिए उन्होंने एकात्म मानोव दर्शन और अंतियोजय का एक विचार देश के सामने रखा जो पूरी तरह भारतिय था दिन दैल जी का एकात्म मानोव दर्शन एक ऐसा विचार है चो विचार धारा के नाम पर द्वंत और दुरहाग्रत से मुक्ति दिलाता है उन्होंने मानो मात्र को एक समान मानने वाले भारतिय दर्सन को फिर से दुनिया के सामने रखा हमारे सास्त्रों में कहा गया है आत्मबत सर्वभूत एशू अर्थाथ हम जीव मात्र को अपने समान माने अपने जैसा विहवार करें आधुनिक सामाजिक और राजनितिक परिप्रेक्ष में भी भारतिय दर्सन कैसे दुनिया का मारदर्सन कर सकता है ये दिंदैल जी ने हमें सिखाया एक तरह से आज़ादी के बांग देश में जो हीन भावना थी उससे आज़ादी दिलाकर उन्होंने हमारी अपनी बहुदिक चेतना को जागरत किया वो कहते भी थे हमारी आज़ादी तभी सार्थक हो सकती है जब वो हमारी संस्कृती और पहचान की अभिवक्ति करे इसी विचार के आधार पर उन्होंने देश के विकास का वीजन निर्मित किया था दिन दयाल उपाय जी कहते थे कि देश की प्रगति का पैमाना अंतिम पायदान पर मोजूद व्यक्ति होता है आज हार्थी के अमरित काल में हम दिन दयाल जी को जितना जानेंगे उनसे जितना सिखेंगे देश को उतना ही आगे लेकर जाने की हम सब को प्रेणा मिलेगी मेरे प्यारे देश स्वासियों आज से तीन दिन बाद यानि 28 सितंबर को अमरित महोत्सव का एक विशेश दिन आ रहा है इस दिन हम भारत मा के वीर सपूत बगत सिहीं जी की जैनती मनाएंगे भगत सिहीं जी की जैनती के ठीक पहले उन्हें स्रद्धानली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है यह तै किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद भगत सिहीं जी के नाम पर रखा जाएगा इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी मैं चंडिगर्ट पंजाब हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बदबधाई देता हूँ साथियों हम अपने स्वतंतरता सेनानियों से प्रेणा ले उनके आदर्सों पर चलते हुए उनके सपनों का भारत बनाए यही उनके प्रति हमारी सरधानली होती है शहीदों के समारक उनके नाम पर स्थानों और संस्थानों के नाम हमें करतव्य के लिए प्रेणा देते हैं अभी कुछ दिन पहले ही देश ने कर्तव्य पत पर नेता जी सुभा चंदर बोश की मुर्ति की स्थापना के जरिये भी ऐसा ही एक प्रयास किया है और अब शहीद बगत्थी के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोत्सव में हम जिस तरह स्वतंत्रदा सेनानियों से जुड़े विशेश अवसरों पर सेलिबरेट कर रहे हैं उसी तरह 28 सितंबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवश्य करें वैसे मेरे प्यारे देश फास्यों आप सभी के बास 28 सितंबर को सेलिबरेट करने की एक और वज़े भी है जानते हैं क्या है मैं जरिब दो शब्द कहूंगा लेकिन मुझे पता है आपका जोश चार गुना जादा बढ़ जाएगा ये दो शब्द हैं सर्जिकल स्ट्राइक बढ़ गया न जोश हमारे देश में अमरित महोत्सों का जो अभियान चल रहा है उन्हें हम पूरे मनोयोग से सलिबरेट करें अपनी खुशियों को सब के साथ साजा करें मेरे पैरे देश सासियों कहते हैं जीवन के संगर्सों से तपे हुई व्यक्ति के सामने कोई भी बाधा टिक नहीं पाती अपनी रोज मर्रा के जिन्दगी में हम कुछ ऐसे साथकों को भी देखते हैं जो किसी ना किसी सारिलिक चुनोती से मुकाबला कर रहे हैं बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो यहां तो सुन नहीं पाते या बोल कर अपनी बात नहीं रख बाते ऐसे साथियों के लिए सबसे बड़ा संबल होती है साइन लेंग्वेज लेकिन भारत में बरसों से एक बड़ी दिक्कत ये थी कि साइन लेंग्वेज के लिए कोई स्पस्ट हावभाव तै नहीं थे स्टेंडर्स नहीं थे इन मुश्किलों को दूर करने के लिए ही वर्थ 2015 में इंडियन साइन लेंग्वेज रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर के स्थापना कुई थी मुझे खुशी है कि इस हंस्थान अब तक दस हजार वर्ड्स और एक्स्परेशन्स की डिक्षनेरी तयार कर चुका है दो दिन पहले यानि 23 सितंबर को साइन लेंग्वेज डे पर कई स्कुली पारक्रमों को भी साइन लेंग्वेज में लॉंच किया गया है साइन लेंग्वेज के 23 स्टांडर को बनाय रखने के लिए राष्ट्रिय सिक्षा निती में भी काफी बल दिया गया है साइन लेंग्वेज जो डिक्षनेरी बनी है उसके वीडियो बना कर भी उनका निरंतर प्रसार किया जा रहा है यूटूब पर कई लोगों ने कई संस्थानों ने इंडियन साइन लेंग्वेज में अपने चैनल सुरू कर दिये हैं यानि साथ आठ साल पहले साइन लेंग्वेज को लेकर जो अभियान देश में प्रारंभ हुआ था अब उसका लाब लाखों मेरे दिव्यान भाई बहनों को होने लगा है हर्याना के रहने वाली पूजा जी तो इंडियन साइन लेंग्वेज से बहुत खुश है पहले वो अपने बेटे से ही संभाद नहीं कर पाती थी लेकिन 2018 में साइन लेंग्वेज की ट्रेनिंग लेने के बाद मा बेटे दोनों का जीवन आसान हो गया है पूजा जी के बेटे ने भी साइन लेंग्वेज सिखी और अपने स्कूल में उसने स्टोरी टेलिंग में प्राइज जीत कर भी दिखा दिया इसी तरह टिंका जी की छे साल की एक बिटिया है जो सुन नहीं पाती है टिंका जी ने अपनी बेटी को साइन लेंग्वेज का कोर्स कराया था लेकिन उन्हें खुद sign language नहीं आती थी इस वजह से वो अपने बच्ची से communicate नहीं कर पाती थी अब टिंका जिने भी sign language की टेनी ली है और दोनों मा बेटी अब आपस में खूब बाते किया करती है इन प्रयासों का बहुत बड़ा राव किरला की मंजुजी को भी हुआ है मंजुजी जन्म से ही सुन नहीं पाती है इतना ही नहीं उनकी परेंट की जीवन में भी यह स्थिती रही है ऐसे में sign language ही पूरे परिवार के लिए समवा का जरिया बनी है अब तो मंजुजी खुद ही sign language की teacher बनने का भी फैसला दे लिया है साथियों मैं इसके बारे में मन की बात में इसलिए भी चर्चा कर रहा हूँ ताकि Indian sign language को लेकर awareness बढ़े इससे हम अपने दिम्यां साथियों की अधिक से अधिक मदद कर सकेंगे भावे और बैनों कुछ दिन पहले मुझे ब्रेल में लिखी हेम कोष की एक copy भी मिली है हेम कोष असमिया भाषा की सबसे पुरानी dictionary में से एक है यह 19-20 सताबदी में तयार की गई थी इसका संपादन प्रख्याद भाषावीद हेम चंद्रब बरुवाजी ने किया था हेम कोष का ब्रेल एडिशन करीब 10,000 पन्नों का है और यह 15 वल्यूम से भी अधिक में प्रकाशिर होनी जा रहा है इसमें एक लाग से भी अधिक शब्दों का अनुवाद होना है और सामर्त बदाने में बहुत मदद करते हैं आज भारत पारा स्पोर्ट में भी सफलता के परजम लहरा रहा है हम सभी कई टूर्नामेंट्स में इसके साक्षी रहे हैं आज कई लोग ऐसे हैं जो दिव्यांगों के बीच फिटनेस कल्चर को जमीनी स्थर पर भढ़ावा देने में जुटे हैं इससे दिव्यांगों के आत्मिस्वास को बहुत बल मिलता है मेरे प्यारे देश नाशियो मैं कुछ दिन पहले सूरत की एक बिटिया अन्वी से मिला अन्वी और अन्वी के योग से मेरी वो मुलाकात इतनी यादगार रही है कि उसके बारे में मैं मन की बात के सभी सूरताओं को जरूर बताना चाहता हूँ साथियो अन्वी जन्म से ही डाउन सिंड्रॉम से पीडित है और वो बच्पन से ही हार्ट की गंभीर बिमारी से भी जूजती रही है जब वो केवल तीन महने की थी तभी उसे ओपन हार्ट सर्जिरी से भी गुजरना पड़ा इन सब मुश्किलों के बावजूद न तो अन्वी ने और नहीं उसके माता पिता ने कभी हार मानी अन्वी के माता पिता ने डाउन सिंड्रॉम के बारे में पूरी जानकरी खटा की और फिर ताई किया कि अन्वी की दुसरों पन दिर्भरता को कम कैसे करेंगे उन्होंने अन्वी को पानी का ग्लास कैसे उठाएना जूते के फिते कैसे बांदा कपड़ों के बटन कैसे लगाना ऐसी छोटी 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 चीजे सिखाना शुरू किया कौन सी चीज की जग कहा है कौन सी अच्छी आधत होती है इस सब कुछ बहुत धैरिय के साथ उन्होंने अन्वी को सिखाने की कोशिश की बिटिया अन्वी ने जिस तरह सिखने की इच्छा सक्ती दिखाई अपनी प्रतिभा दिखाई उससे उसके माता पिता को भी भाहुत होसला मिला उन्होंने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेरित किया मुसिबत इतनी गंभीर थी कि अन्वी अपने दो पैर पर भी खड़ी नहीं हो पाती थी ऐसी परिस्तिती में उनके माता पिता जी ने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेरित किया पहली बार जब वो योग सिखाने वाली कोश के पास गई तो भे भी बड़ी दुविधा में थे कि क्या ये मासुम बच्ची योग कर पाएगी लेकिन कोश को भी शायद इसका अंदाजा नहीं था कि अन्वी किस मिट्टी की बनी है वो अपनी मा के साथ योग का अभ्यास करने लगी और अब तो वो योग में एक्सपर्ट हो चुकी है अन्वी आज देश भर के कंपटिशन में हिस्सा लेती है और मेडल जित्ती है योग ने अन्वी को नया जीवन दे दिया अन्वी ने योग को आत्मसाथ कर जीवन को आत्मसाथ किया अन्वी के माता पिता ने मुझे बताया कि योग से अन्वी के जीवन में अद्भूत बलाव देखने को मिला है अब उसका सिल्फ कॉन्फरिणस गजब का हो गया है योग से अन्वी की फिजिकल हेल्थ में भी सुधार हुआ है और दवाओं की जरूरत भी कम होती चली जिया रही है मैं चाहूंगा कि देश विदेश में मौझूद मन की बात के सुरूता अन्वी को योग से हुए लाप का वज्ञानिक अध्यान कर सके मुझे लगता है कि अन्वी एक बढ़िया केस्टरी है जो योग के सामर्थ को जातना परखना चाहते हैं ऐसे वज्ञानिकों ने आगे आकर के अन्वी की इस सफ़ता पर अध्यन करके योग के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना चाहिए ऐसी कोई भी रिसर्च दुनिया भर में डाउन सिंड्रॉम से पीडि बच्चों की बहुत मदद कर सकती है दुनिया अब इस बात को स्विकार कर चुकी है कि फिजिकल और मेंटल वेलनेस के लिए योग बहुत जादा कारगर है विशेशकर डायबिटीज और ब्लड प्रिसर से जुड़ी मुश्किलों में योग से बहुत मदद मिलती है योगी की ऐसी ही शक्ति को देखते हुए 21 जून को सयुक्त राष्ट ने अंतराष्टिय योग दिवस्त मनाना ताइक किया हुआ है अब युनाइटेड नेशन सयुक्त राष्ट ने भारत के एक और प्रयास को रेक्रिनाइज किया है उससे सम्मानित किया है ये प्रयास है वर 2017 में शुरू किया गया इंडिया हाइफर टेंशन कंट्रोल इनिशेटिव इसके तहट बलड प्रिशर की मुश्किलों से जूज रहे लाखों लोगों का इलाज सरकारी सेवा केंद्रों में किया जा रहा है जिस तरह इस इनिशेटिव ने अंतराष्टिय समस्ताओं का ध्यान अपनी और खीचा है वो अभुत्पुर्व है ये हम सब के लिए उत्सा बढ़ाने वाली बात है कि जिन लोगों का उपचार हुआ है उनमें से करीब आधे का बलड प्रिशर कंट्रोल में है मैं इस इनिशेटिव के लिए काम करने वाले उन सभी लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ जिन्नों ने अपने अथक परिश्रम से इसे सफल बनाया साथियों मानव जीवन की विकास यात्रा निरंतर पानी से जुड़ी हुई है चाहे वो समंदर हो नदी हो या तालाब भारत का भी सभागे हैं कि करीब साड़े साथ हजार किलोमेटर से अधीक लंबी कोस्ट लाइन के कारण हमारा समुद्र से नाता अतूट रहा है यह तटिय सीमा कई राज्यों और दिपों से होकर गुजरती है भारत के अलग अलग समुदायों और विविदताओं से भरी संस्कृति को यहाँ फलते फुलते देखा जा सकता है इतना ही नहीं इन तटिये इलाकों का खानपान लोगों को खुब आकरशित करता है लेकिन इन मजेदार बातों के साथ ही एक दूखत पहलू भी है हमारी ये तटिये क्षित्र परियावरन से जुड़ी कई चुलोतियों का सामना कर रहे है क्लाइमेट चेंज मरीन एकोसिस्टिम के लिए बड़ा खत्रा बना हुआ है तो दूसरी और हमारे बीचीच पर फैली गंद की परेशान करने वाली है हमारी ये जिम्मेदारी बनती हैं कि हम इन चुनोतियों के लिए गंभीर और निरंतर प्यास करें यहां में देश के तटियेश खित्रों में कोस्टल क्लिनिंग की एक कोशिश स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर इसके बारे में बात करना चाहूंगा पाज जुलाई को शुरू हुआ यह अभ्यान बीते 17 सितंबर को विश्व कर्मा जेन्ति के दिन संपन हुआ इसी दिन कोस्टल क्रीनप डेवी था आजहादी के अमरित महुत्सों में शुरू हुई यह मुहीम पचरतर दिनों तक चली इसमें जन भागी दारी देखते ही बन रही थी इस प्रयास के दोरान पूरे धाई महने तक सफाई के अनेक कारकम देखने को मिले गोवा में एक लंबी हुमन चेन बनाई गई काकिनारा में गणपती विसरजन के दोरान लोगों को प्लास्टिक से होने वाले नुक्सान के बारे में बताया गया एनेसेस के लगभग पाच हजार युवा साथ्यों ने तो 30 टन से अधिक प्लास्टिक एकत्र किया ओडिसा में तीन दिन के अंदर 20 हजार से अधिक स्कूली छात्रों ने प्रण लिया कि वे अपने साथ ही परिवार और आसपास के लोगों को भी स्वच्छ सागर और सुरश्चिस सागर के लिए प्रेरीद करेंगे मैं उन सभी लोगों को बढ़ाई देना चाहूंगा जिनोंने इस अभ्यान में हिस्सा लिया इलेक्टेड ओफिशल्स खासकर सहरों के मेर और गाओं के सरपंचों से जब मैं समबात करता हूँ तो यह आगरत जरूर करता हूँ कि स्वच्छता जैसे प्रहासों में लोकल कॉम्यूनिटीज और लोकल और्गनाशन को शामील करें इनोवेटिव तरीके अपना है बैंगलूर्यू में एक टीम है यूद्फ और परिवर्तर पिछले आंट सालों से यह टीम स्वच्छता और दूसरी सामुदाई गतिविद्यों को लेकर काम कर रही है। जोड़ा है। प्रतेग रविवार को यह कारकम सुबह सुरू होता है और दोपर तक चलता है। इस कारे में कच्रा तो हटाया ही जाता है। देवारों पर पेंटिंग और आर्टिस्टिक स्केचिज बनाने का काम भी होता है। कई जगहों पर तो आप प्रसिद्य व्यक्तियों के स्केचिज और उनके इंस्पिरेशनल कोर्स भी देख सकते हैं। बैंगलोरू के यूद्फ और परिवर्तन के प्रयासों के बाद मैं आपको मेरट के कबार से जुगाड अभियान के बारे में भी बताना चाहता हूं। ये अभियान परियावरन की सुरक्षा के साथ साथ शहर के सौंदरी करण से भी जुड़ा है। इस मुहीम की खास बात यह भी है कि इसमें लोहे का स्क्रैप, प्लास्टिक बेस्ट, पुराने टायर और ड्रम जैसी बेकार हो चुकी चीजों का प्रयोग किया जाता है। कम खर्चे में सार्वजनिक स्थलों का सौंदरी करण कैसे हो ये अभियान इसकी भी एक मिशाल है। इस अभियान से जुड़े सभी लोगों की मैं रदय से सरहना करता हूँ। मेरे प्यारे देश भास्यों इस समय देश में चारों और उत्सव की रोनक है। कल नवरात्री का पहला दीन है। इसमें हम देवी के पहले स्वरूप माशाईल पुत्री के उपासना करेंगे। यहां से नव दिनों का नियम, सहियम और उपास फिर विजया दस्मे का पर्व भी होगा। यानि एक तरह से देखें तो हम पाएंगे कि हमारे पर्वों में आस्ताव और आध्यात्मिक्ता के साथ साथ कितना घहरा संदेश भी छिपा है। अनुशासन और सहियम से सिद्धी की प्राप्ति और उसके बाद विजय का पर्व यही तो जीवन में किसी भी लक्ष को प्राप्त करने का मार्ग होता है। दसरे के बाद धंतेरस और दिवाली का भी पर्वाने वाला है। साथियों, बीते वर्सों से हमारे त्यहारों के साथ देश का एक नया संकल्प भी जुड़ गया है। आप सब जानते हैं ये संकल्प हैं वोकल फर लोकल का। अब हम त्यहारों की खुशी में अपने लोकल कारीगरों को, सिल्पकारों को और व्यापार्टियों को भी शामिल करते हैं। आने वाले दो अक्तूबर को बापू की जेंती के मोके पर हमेशा भ्यान को और तेज करने का संकल्प लेना है। खादी, हैनलूम, हैंडिकाप, ये सारे प्रोडक के साथ साथ लोकल सामान जरूर खर दे हैं। आखिर इस त्यहार का सही आनन भी तब है जो हर कोई इस त्यहार का हिस्सा बने है। इसलिए स्थानिय प्रोड़क के काम से जुड़े लोगों को हमें सपोर्ट भी करना है एक अच्छा तरीका ये हैं कि त्योहार के समय में हम जो भी गिफ्ट करें उसमें इस प्रकार के प्रोड़क को शामिल करें इस समय यह अभ्यान इसलिए भी खास है क्योंकि आज़ादी के अमरित महोसव के दोरान हम आत्म निर्फर भारत का भी लक्ष लेकर चल रहा है जो सही मायने में आज़ादी के दिवानों को एक सच्ची स्रद्धान्जली होगी इसलिए मेरा आपसे निवेदन है किस बार खादी, हैंड लूम या हैंडी क्राफ इस प्रोड़क को खरिदने के आप सारे रिकॉर्ड तोड़ दे हमने देखा है त्योहारों पर पैकिंग और पैकेजिंग के लिए पॉलिथिन बैक्स का भी बहुत इस्तिमाल होता रहा है स्वच्छता के परवों पर पॉलिथिन का नुक्सान का रखकच्रा ये भी हमारे परवों की भावना के खिलाब है इसलिए हम स्थानिय तर पर बने हुए नौन प्लास्टिक बैक्स का ही इस्तिमाल करें हमारे हां जूट के, सूट के, केले के ऐसे कितने ही पार्मपारिक बैक्स का चलन एक बार फिर से बढ़ रहा है ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम त्योहारों के अवसर पर इनको बढ़ावा दे और स्वच्छता के साथ अपने और परियावर के स्वास का भी ख्याल रखे मेरे प्यारे जेस्वास्यों हमारे सास्त्रों में कहा गया है परहित, सरिस, धर्म नहीं भाई यानि दूसरों का हीत करने के समान दूसरों की सेवा करने उपकार करने के समान कोई और धर्म नहीं है पिछले दिनों देश में समाज सेवा की इसी भावना की एक और जड़क देखने को मिली आपने भी देखा होगा कि लोग आके आकर किसी ना किसी टीबी से पीडित मरीच को गोड ले रहे हैं उसके पौश्टिक आहार का बीड़ा उठा रहे हैं दरसल ये टीबी मुक्त भारत भ्यान का एक हिस्सा है जिसका आधार जन भागीदारी है करतव्य भावना है सही पोशन से ही सही समय पर मिली दवाईयों से टीबी का इलाज संभव है मुझे भी स्वास है कि जन भागीदारी की इस सक्ति से वर्थ दोहजार पटीस तक भारत जरूर टीबी से मुक्त हो जाएगा साथियों केंदर सासित प्रदेश दातरा नगर हवेली और दमन दीव से भी मुझे एक ऐसा उदाहरन जानने को मिला है जो मन को छू लेता है यहां के आदिवासी छेतर में रहने वाली जीनू रावतकिया जी ने लिखा है कि वहाँ चल रहे गाम दब्तक कारेकम के तहट मेडिकल कॉलेज के स्टूरंस ने पचास गाउं को गोड लिया है इसमें जीनू जी का गाउं भी शामिल है मेडिकल के इचात्रा बिमारी से बचने के लिए गाउं के लोगों को जागरुक करते हैं बिमारी में मदद भी करते हैं और सरकारी योजनाओं के बारे में भी जानकरी देते हैं परोग कार की ये भावना गाओं में रहने वालों के जीवन में नई खुशियां लेकर आई है मैं इसके लिए मेडिकल कॉलेज के सभी विद्यार्थियों का अभिनादन करता हूँ साथियों मन की बात में नए नए विशों की चर्चा होती रहती है कई बार इस कारकम के जरिये हमें कुछ पुराने विशों की गहराई में भी उतरने का मौका मिलता है पिछले महिने मन की बात में मैंने मोटे अनाच और वर्ष दोहजार तेईस को इंटरनेशनल मिलेटियर के तोर पर मनाने से जूरी चर्चा की थी इस विशय को लेकर लोगों में बहुत उत्सुकता है मुझे ऐसे धेरों पत्र मिले हैं जिसमें लोग बता रहे हैं कि उन्होंने कैसे मिलेट्स को अपने दैनीक भोजन का हिस्सा बनाया हुआ है कुछ लोगों ने मिलेट से बनने वाली पारमपारिक बेंजनों के बारे में भी बताया है ये एक बड़े बनलाव के संकेत है लोगों के इस उत्साओं को देख कर मुझे लगता है कि हमें मिलकर एक e-book तैयार करनी चाहिए जिसमें लोग मिलेट से बनने वाले डिसेश और अपने अनुभवों को साजा कर सके इससे इंटरनेशनल मिलेट येर शुरू होने से पहले हमारे पास मिलेट को लेकर एक पब्लिक एनसाइक्लोपीडिया भी तैयार होगा और फिर इसे माई गौव पॉर्टल पर पब्लिस कर सकते हैं साथियो मन की बात में इस बार इतना ही लेकिन चलते चलते मैं आपको नेशनल गेम्स के बारे में भी बताना चाहता हूँ 29 सितंबर से गुजरात में नेशनल गेम्स का आयोजन हो रहा है इस बड़ाई खास मोका है क्योंकि नेशनल गेम्स का आयोजन कई साल बाद हो रहा है कोवीड महमारी के वज़र से पिछली बार के आयोजनों को रत करना पड़ा था इस खेल प्रतियोगीता में हिस्सा लेने वाले हर खिलाडी को मेरी बहुत बहुत शुपकामना है इस दिन खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने के लिए मैं उनके बीच में ही रहूँगा आप सब भी नेशनल गेम्स को जरूर फॉलो करें और अपने खिलाडियों का होसला बढ़ाएं अब मैं आज के लिए विदा लेता हूँ अगले महिने मन की बात में नए विश्यों के साथ आप से फिर मिलाकात होगी धन्यवाद